कहानी की शुरुआत में ही हम जे रे नाम के एक आदमी को देखते हैं, जो कि लास वेगस में एक डांस टीचर है और जैक अपने फ्रेंड रॉबिन के साथ मिलकर साइड में एक और काम भी करता था। रॉबिन उन इमिग्रेंट लड़कियों को ढूंढता था जिन्हें ग्रीन कार्ड चाहिए और उन्हें ग्रीन कार्ड दिलवाने के लिए जे उनसे शादी करता था और उनसे पैसे लेता था। जे को जल्द से जल्द बहुत सारा पैसा कमाना था और उसके लिए चाहे उसे कुछ भी करना पड़े, इससे उसे कोई भी फर्क नहीं पड़ता था। सिर्फ पैसा ही उसकी ज़िंदगी का मकसद है। जीना नाम की एक लड़की जे की डांस क्लास की एक स्टूडेंट थी। जीना जे को बहुत पसंद करती थी और एक दिन वो जे को ये बात कहती है, लेकिन जे उसके बातों को सीरियसली नहीं लेता है और उसे ना कह देता है। लेकिन जब उसे ये पता चलता है कि जीना एक बहुत बड़े कसिनो ओनर बॉब ग्रोवर की बेटी है, तो उसे आसानी से अमीर बनने का एक रास्ता नजर आता है और फिर वो जीना से फिर से दोस्ती करता है और उससे प्यार का नाटक करने लगता है। जीना के पेरेंट्स को भी उन लोगों के रिश्ते से कोई भी ऐतराज़ नहीं था और फिर फाइनली जे का अमीर बनने का सपना पूरा हो जाता है। उसके बाद जे जीना के बड़े भाई टोनी और उनके फियांसे नताशा से मिलता है और नताशा को देखकर जे पहचानता है, क्योंकि नताशा ही लास्ट इमिग्रेंट लड़की है जिससे जे ने शादी किया था और नताशा को वो लिंडा के नाम से जानता था और लिंडा जे को बाकी सारी औरतों से अलग लगी थी जिनके साथ जे ने शादी किया था। नताशा और टोनी की बहुत जल्द एंगेजमेंट होने वाली है और उसके बाद शादी, और इन कुछ दिनों में वो सब एक साथ रहने लगते हैं और धीरे-धीरे जे को नताशा यानी लिंडा काफ़ी पसंद आने लगती है। और दूसरी तरफ जे को ये भी पता चलता है कि जीना के पापा और उसके भाई काफ़ी खतरनाक है। उन लोगों को जो भी धोखा देता है उन्हें वो इतने आसानी से नहीं छोड़ते हैं। वो लोग उन लोगों की ज़िंदगी बर्बाद कर देते हैं और ये सब कुछ देखकर जे थोड़ा डर जाता है। जे को अपनी ज़िंदगी में जो भी चाहिए था उसे वो सब कुछ मिल रहा था, लेकिन वो लिंडा की तरफ भी अट्रैक्टेड होने लगता है और इन सारी बातों से वो काफ़ी कंफ्यूज्ड था। इसके बाद ही टोनी और लिंडा की शादी का दिन भी आ जाता है और लिंडा और टोनी की शादी से एक दिन पहले जे लिंडा को मजाक में ये कहता है कि उन लोगों को डिवोर्स कर लेना चाहिए। उसके बाद उस दिन रात को लिंडा टोनी के घर से अपने अपार्टमेंट में रहने जाती है और टोनी के वहाँ से जाने के बाद जे वहाँ पर आता है और लिंडा और जे दोनों बाहर घूमने निकल जाते हैं और जे और लिंडा झूठ मूठ का एक डिवोर्स करते हैं और वो दोनों ही एक दूसरे से ये कन्फेस करते हैं कि वो दोनों टोनी और जीना को सिर्फ पैसों के लिए ही शादी कर रहे हैं।
उसके बाद जे जब लिंडा को घर वापस छोड़ने आता है, तभी वहाँ पर टोनी भी आ जाता है और वहाँ पर आकर टोनी उसे मारने लगता है, क्योंकि वो उसे बिना बताए घर से बाहर गई थी। टोनी के आने की वजह से जय छुप गया था, लेकिन टोनी लिंडा पर ऐसे हाथ उठा रहा है, इसे देखकर जे बाहर आ जाता है और वो टोनी को रोकता है और टोनी गुस्से में जे पर गोली चलाने जाता है और तभी लिंडा टोनी के सर पर वार कर देती है और फिर जे और लिंडा दोनों वहाँ से भाग जाते हैं। उसके बाद टोनी और उसके आदमी जे और लिंडा को ढूँढने लगते हैं और वो लोग जे पर ये आरोप लगा देते हैं कि जे ने लिंडा को किडनैप किया है और उसने उन लोगों के कसिनो से दो मिलियन डॉलर चुराया है, जिसके वजह से पुलिस भी उन लोगों को ढूँढने लगती है। और टोनी को ये भी पता चलता है कि नताशा का असली नाम है लिंडा और उसने जे से शादी भी किया था। उसके बाद जे और लिंडा बचते बचाते हुए एक होटल में छुपते हैं और वहाँ पर लिंडा जे से ये कहती है कि वो लोग छह भाई बहन हैं और उसकी फैमिली की हालत बहुत ही बुरी है, इसीलिए वो टोनी से शादी कर रहा था ताकि वो उसके पैसों से अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सके। और जे लिंडा को ये दिलासा देता है कि वो दोनों एक साथ मिलकर सब कुछ ठीक कर देंगे। लेकिन उसके बाद वहाँ पर पुलिस आ जाती है और उन लोगों को अरेस्ट कर कर लेकर जाती है, लेकिन जे और लिंडा उन लोगों से बचकर भागने लगते हैं। इसी बीच लिंडा के हाथ में चोट लग जाती है, लेकिन वो लोग बच जाते हैं। उसके बाद जे अपनी फ्रेंड रॉबिन को बुलाता है और वो ये डिसाइड करता है कि वो रॉबिन के साथ लिंडा को भेज देगा और खुद सरेंडर कर देगा और यही एडमिट करेगा कि उसने लिंडा को किडनैप किया था। लेकिन जब लिंडा को ये बात पता चलती है तो वो ऐसा करने से मना कर देती है और वो कहती है कि जे और वो दोनों एक साथ ही रहेंगे और इस चीज़ का सामना करेंगे। उसके बाद वो दोनों फेक पासपोर्ट बनाना चाहते थे ताकि वो दोनों कहीं पर भी जा सके, लेकिन पासपोर्ट बनाने के लिए एक हफ्ता टाइम लगेगा। और रॉबिन उन दोनों से कहता है कि वो एक हफ्ते बाद उन लोगों के पास पासपोर्ट लेकर आएगा। और तब तक के लिए लिंडा और जे मेक्सिको चले जाते हैं, जहाँ पर वो दोनों लिंडा के फैमिली से मिलते हैं और वो दोनों वहाँ पर शादी कर लेते हैं। और उसी दिन रॉबिन उन लोगों को पासपोर्ट देने आता है, लेकिन तभी पीछे से टोनी रॉबिन को शूट कर देता है, जिसके वजह से रॉबिन की मौत हो जाती है। और उसके बाद लिंडा और जे वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन जे को भी गोली लग जाता है।
और उसके बाद कुछ देर टोनी और उसके आदमी उन लोगों के कार को चेस करते हैं, लेकिन फिर लिंडा कार को एक ट्रेन के सामने लेकर आती है और वो जेक की हालत देखते हुए जे को ट्रेन में छुपा देती है और खुद कार लेकर वहाँ से चली जाती है। उसके बाद कुछ लोग जे को ट्रेन से रेस्क्यू करते हैं और उसकी ट्रीटमेंट करके उसे वापस से ठीक कर देते हैं। और थोड़ा ठीक होने के बाद जे वापस से उसी जगह पर आता है जहाँ पर लिंडा ने उसे उस ट्रेन में उठाया था और वहाँ पर पटरियों के बीच उसे उसका फ़ोन मिलता है और बाद में फ़ोन को चार्ज करने के बाद जे देखता है कि लिंडा ने उसे लास्ट एक मैसेज भेजा था जहाँ पर ये लिखा हुआ था कि वो यहाँ से जा रही है और जे उसे भूल जाए। ये मैसेज पढ़कर जे काफ़ी परेशान हो जाता है और वो वापस आता है और टोनी के ही एक एम्प्लॉय जमाल से कांटेक्ट करता है। जमाल एक अच्छे इंसान है और वो जे को पसंद करते थे और जे जमाल से मिलना चाहता था। लेकिन जब जमाल जे से मिलने के लिए आता है, तब टोनी और उसके आदमी भी उन लोगों को पकड़ लेते हैं और जब वो दोनों वहाँ से भागने लगते हैं तो टोनी के आदमी गोलियाँ चलाने लगते हैं, जिसके वजह से जमाल घायल हो जाता है। लेकिन मरने से पहले वो जे को ये बताकर जाता है कि लिंडा कहाँ पर है, जो सुनकर जे बिल्कुल टूट जाता है। उसके बाद टोनी और उसके आदमी जब उसे ढूंढते हुए आते हैं तो जे उन सबको मार डालता है और वो टोनी का सर उसके कार में पटक पटक कर उसे मार देता है और तभी जीना पीछे से आकर जे को गोली मारती है। लेकिन फिर जब जे जीना की तरफ़ देखकर खड़ा होता है तो जीना उसे नहीं मार पाती है और फिर जे वहाँ से कार लेकर निकल जाता है और फिर वो उसी जगह पर पहुँच जाता है जहाँ पर लिंडा आखिरी बार थी। दरअसल जे को उस ट्रेन में छुपाने के बाद लिंडा देखती है कि टोनी और उसके आदमी उन लोगों के पीछे ही आ रहे थे और वो इसीलिए वहाँ से कार को लेकर भाग गई और टोनी भी उसी कार को चेस करने लगते हैं। लेकिन फिर वो लोग एक क्लिफ के सामने आ जाते हैं और आगे कोई रास्ता ना देखकर और पीछे टोनी और उसके आदमियों को देखकर लिंडा एक फैसला लेती है और फिर वो जे को वही मैसेज भेजती है कि वो जा रही है और जे उसे भूल जाए और फिर वो कार को ड्राइव कर कर उसे क्लिफ से नीचे गिर जाती है और उसकी मौत हो जाती है। और उसी जगह पर अब जे खड़ा हुआ है और वो बहुत रोता है, लेकिन उसके बाद वो थोड़ा मुस्कुराता है और वो भी वहाँ से छलांग लगा देता है और फिर मौत के ज़रिए वो लिंडा से फिर से मिल जाता है।